So hello everyone, आप सभी का मैं एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel flying shorthand zone में। सो आज आरटीआई की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं और जानते हैं कि 2022 में Ministry of Housing and Urban Affairs में ग्रेड डी में कितनी वैकेंसीज हैं। मैं वीडियो में आगे बढ़ूं उससे पहले मैं आपको एक जानकारी देना चाहता हूं। आज सात तारीख है और 11 बजे तक आप अपने फॉर्म को करेक्ट कर सकते हैं, यानी कि रीअप्लाई कर सकते हैं। अगर किसी भी कैंडिडेट से अपनी फॉर्म में कोई करेक्शन रह गई है, यानी कि उसने कोई गलत इन्फॉर्मेशन दे दी है और उसे लगता है कि मुझे फॉर्म को करेक्ट करना चाहिए, तो वो आज यानी कि सात तारीख को अप्लाई कर सकता है। आज के बाद आप उसमें कोई करेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि Ministry of Housing and Urban Affairs में कितनी वैकेंसीज है। देखिए, मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि इस साल 2022 के लिए आपको जो वैकेंसी है लगभग डबल तो मिलनी तय है, ठीक है, और अच्छी खासी वैकेंसी है और आपका जो एग्ज़ाम है वो भी टाइम पर होगा, आपका सिलेक्शन भी टाइम पर हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं Ministry of Housing and Urban Affairs में अगर हम बात करें 2020 की तो टोटल 10 वैकेंसीज थी जो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है, और state wise zone wise vacancies भी मैं आपको डिस्क्लोज कर चुका हूँ अपनी पुरानी वीडियो में। लेकिन इस साल जो 2022 की वैकेंसी है, देखिए 10 वैकेंसीज जहां 2020 में थी, इस साल उनतीस वैकेंसीज हैं ग्रेड डी में। तो इसके अंडर दो डिपार्टमेंट है, एक सीपीडब्ल्यूडी जिसमें 25 वैकेंसीज रहेगी इस बार ग्रेड डी की, अगर SSC एंटरटेन करता है तो, और दूसरा टीसीपीओ में चार वैकेंसी रहेगी अगर SSC एंटरटेन करता है तो, क्योंकि SSC ही लास्ट अथॉरिटी है इन वैकेंसीज को एंटरटेन करने की। सो गाइज, अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अगली वीडियो में मिलते हैं अगली वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए चैनल के साथ बने रहिए। Thank you so much.